कुछ चुनिंदा हमारे ही ये बच्चे हैं, ये किसी बाहर के बच्चे नहीं हैं। इनको समझाने की ज़रूरत थी, इनको समझाया जा रहा है। इनको ये भी स्पष्ट किया जा रहा है कि जो सरकार की नीति है उसमें मात्र तीन परसेंट अग्निवीर के माध्यम से रिक्रूटमेंट है, बाकी सत्तानवे परसेंट जो रिक्रूटमेंट है वो ट्रेडिशनल रिक्रूटमेंट है, लॉन्ग टर्म का रिक्रूटमेंट है। तो इस तरह की भ्रांतियां जो सोशल मीडिया के माध्यम से हमारे युवाओं के बीच में फैली है, मैं आपके चैनल के माध्यम से और मैं चाहूँगा कि इसको आप टेलीकास्ट करें कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसके नीति को समझें, पहले सड़कों पे ना उतरें, शांति में शांति बनाने में police और प्रशासन का सहयोग करें, क्योंकि आफ्टर ऑल ये हमारे समाज के हमारे अपने बच्चे हैं। धन्यवाद।
Assalamualaikum वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हम आह भी करते हैं तो हो जाते हैं बदनाम, वो कत्ल भी कर दें तो चर्चा नहीं होता। आप देखिए कि देखिए हमने ट्रेन नहीं जलाई। बहुत गौर से मेरी बात को सुने, बहुत अहम वीडियो मैं आपके हवाले कर रहा हूँ। देखिए हमने ट्रेन नहीं जलाई, हमने रेलवे स्टेशन को आग नहीं लगाई, हमने देखिए बस स्टैंड को आग नहीं लगाई, हमने सरकारी बसों को क्या देखिए आग के हवाले नहीं किया, हमने police चौकियों को आग नहीं लगाई, हमने कभी बीजेपी के किसी भी या किसी भी पार्टी के दफ्तर को आग नहीं लगाई, हमने पब्लिक के देखिए जो पब्लिक सामान है हमने कभी उसको आग नहीं लगाई, हमने ए, हमने जो है देखिए हुकूमत के कभी किसी भी सामान को आग नहीं लगाई। लेकिन आप देखें कि अगरचे हमने आग नहीं लगाई, लेकिन आप देखें कि घर हमारा जलाया गया, घर हमारा तोड़ा गया, जेलों में सबसे ज़्यादा हमारे बच्चों को डाला गया, गोलियां हमारे बच्चों के मारी गईं और फिर जो है बदनाम भी हमारे बच्चों को देखिए किया गया। आपको मैं बता दूं कि पिछले कुछ दिनों से अग्निपथ स्कीम को लेकर के पूरे देश में आक्रोश, पूरे देश में क्या देखिए छात्र गुस्से में है लिहाजा। लेकिन इस पे जो है ना एक ऐसा बयान आया जिसने तमाम मुसलमानों को धक्का पहुंचाया। हकीकत ये है कि तमाम मुसलमानों को देखिए अब धक्का पहुंचाया। और वो बयान किसका है? बयान देखिए बड़े जिम्मेदार आदमी का बयान है, बनारस के police commissioner mister Satish Ganesh ji का। देखिए आप फोटो देख रहे हैं, यही मिस्टर सतीश गणेश हैं कि जो कि बनारस के पुलिस कमिश्नर हैं। इन्होंने देखिए जो बयान दिया ना, उससे देखिए बड़ा अफसोस हुआ, बड़ा अफसोस हुआ। इन्होंने अपने बयान में कहा कि ये हमारे बच्चे हैं, इन्हें ऐसा नहीं करना चाहिए, इन्हें रेल नहीं फूकनी चाहिए, इन्हें ये नहीं करना चाहिए, इन्हें वो नहीं करना चाहिए। मैं पूछना चाहता हूँ जनाब, आप बहुत बड़े ओहदे पर हैं, पुलिस कमिश्नर हैं, और आप देखो कि सियासी आदमी तो है नहीं, आप तो देखिए देश के रखवाले हैं। तो आप देखिए अगर ये आपके बच्चे हैं तो मुदस्सिर किसका बच्चा था जिसकी जो है देखिए police ने रांची के अंदर खुलेआम जो है रोड पर एक एहतजाज के दौरान, जबकि एहतजाज जो है हमारा एक देखिए हक है, उस दौरान के देखिए गोली मार दी थी, तो फिर वो कौन था? मुदस्सिर कौन था? मुदस्सिर के अलावा एक और बच्चे को गोली मारी गई, वो कौन था? ये अगर आपके बच्चे हैं तो फिर वो मुसलमान भी आप ही के बच्चे हैं। आपको देखिए ऐसा नहीं कहना चाहिए था। वाकई इस वाकई के देखिए इस बयान से बड़ी तकलीफ़ हुई कि अगर ये आपके हैं तो फिर जिनको पत्थर उठाने के जुर्म में क्या देखिए जेल में डाला गया, जिनको प्रदर्शन करने के घर जुर्म में जिनके घर ढा दिए गए, वो कौन है जनाब? वो भी तो देखिए आपके होने चाहिए। आपको अपने बयान से क्या देखिए सोचना चाहिए। आप वापस लें ना लें ये हमारा कोई क्या देखिए मसला नहीं है। आपको सोचना चाहिए कि आप अगर ये तुम्हारे हैं तो मुसलमान भी आप ही के हैं। लिहाजा मेरी आपसे गुजारिश, बयान सुनिए और गुजारिश है कि आप इसको दूसरों तक ज़रूर पहुँचा दें। आपका एक शेयर के देखिए लोगों में जागरूकता पैदा करेगा, लोगों को जगाने के काम आएगा। और हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। Assalamualykum वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।